Hello students, welcome back to all of you. Kurukshetra university and CSR university, जो भी स्टूडेंट इन दोनों यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं और क्योंकि इनका सिलेबस अभी चेंज हुआ है नैप के अकॉर्डिंग, और आप में अगर ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके सेकंड सेमेस्टर में रीअपेयर आया हुआ है तो आपको कौन सा सिलेबस का एग्ज़ाम देना है जो आपका ओल्ड सिलेबस रहेगा। क्योंकि अभी हम इवन सेमेस्टर्स की बात कर रहे हैं तो थोड़ा सा सिलेबस को समझ लेते हैं, एनालाइज करते हैं कि comparison to fifth semester and third semester आपको कौन से बुक पर ज़्यादा फोकस करना है, कौन से बुक को सबसे पहले प्रेफरेंस देनी है, कौन सी ऐसी बुक है जिसको आपको पूरा सेमेस्टर कभी रखना ही नहीं है, मतलब कंटिन्यूशन में पढ़ते जाना है, जो कि सबसे टफेस्ट बुक होगी, है ना। चलिए बात करते हैं सेकंड सेमेस्टर में। अभी आपने जो भी स्टूडेंट अभी फोर्थ सेमेस्टर में एंटर कर रहे हैं, सिक्स सेमेस्टर में एंटर कर रहे हैं, तो आपने जब सेकंड सेमेस्टर किया था वो जो सिलेबस होगा, अगर आप किसी भी स्टूडेंट को रीअपियर है तो आपको वही सिलेबस के अकॉर्डिंग एग्जाम देना है, क्योंकि आपकी बार जो सेकंड सेमेस्टर आने वाला है 2024 में जो सेकंड सेम आएगा CSRU और KUK में, वहाँ पर उनका सिलेबस चेंज होगा, है ना। जैसे अभी अगर देखा जाए तो वैसे आप ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको पुराना सिलेबस ज़्यादा अच्छा लगता था या नया सिलेबस जो नैप के अकॉर्डिंग आया है। बेसिकली मैं अगर अपनी बात करूँ तो मुझे पुराना सिलेबस बहुत ज़्यादा अच्छा लगता था, और उसके अकॉर्डिंग क्यों, क्योंकि आप बीएससी में वो सारे टॉपिक्स कवर कर जाते हैं जो आपको एमएससी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, जिसके बिना आप एमएससी एंट्रेंस नहीं दे पाओगे। बहुत सारा सिलेबस आपका कट हो जाएगा अब, राइट right. अगर फर्स्ट सेकंड सेमेस्टर में आप अगर कम पढ़ रहे हैं तो आपके आगे जाकर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर में आपको बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा। जैसे कि जीजीयू का आप देख लीजिए, पहले चार सेमेस्टर में क्या होता है, टू टू बुक्स होती है, है ना, उसके बाद बुक्स को बढ़ा दिया जाता है। तो यही चीज़ें हैं कि फाइनल ईयर में जा कर के अगर एकदम से आपको ज़्यादा बुक्स पढ़ने पड़े, क्योंकि फर्स्ट ईयर में अगर हम पढ़ते हैं तो हम हैबिचुअल हो जाते हैं कि हमें थ्री थ्री बुक्स का एग्जाम देना है, तो हमें ज़्यादा प्रॉब्लम भी नहीं आती है, मेंटली भी बंदा सेट हो जाता है ना। चलो कोई नहीं, जैसा भी सिलेबस है उसको हम कवर करेंगे। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, तो जो सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो सेकंड सेमेस्टर का कोर्स भी बहुत जल्दी आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगा। वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर भी विजिट कर सकते हो, और आपको जो है वो साथ साथ आपको वीडियो पे शो कर रहा होगा तो आप वहाँ पर भी विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं कोर्सेज को। चलिए बात करते हैं, मैं फोर्थ सेमेस्टर की बात करती हूँ। तो थर्ड सेमेस्टर में आपने पढ़ा statistics, advance calculus and partial differential equation. सबसे ज़्यादा इजी मुझे लगता है स्टूडेंट को पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन ही लगा होगा। सबसे टफ कौन सा पेपर लगा होगा? स्टैटिक्स। जैसे कि बच्चों के कमेंट आते हैं जिसके अकॉर्डिंग मुझे ये पता चलता है कि मेजोरिटी में जो स्टूडेंट है ना उनको स्टैटिक्स टफ लगता है।
तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो फोर्थ सेमेस्टर में आपको कंपैरिजन टू थर्ड सेमेस्टर कौन सी बुक का अगर हम कंपेयर करें कौन सा आपके लिए सबसे इजी रहेगा, कौन सी सबसे ज़्यादा टफ रहेगी। तो देखिए थर्ड सेमेस्टर में जैसे बच्चों ने मान लिया था कि पीडी सबसे इजी है और स्टैटिक सबसे मुश्किल है, एडवांस को थोड़ा सा बीच का रखा था। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऐसा कुछ भी नहीं है, सारा का सारा सिलेबस आप देखोगे ना तो ना तो ज़्यादा टफ है और ना ही ज़्यादा ईजी रहेगा। ओके, अगर आप देखिए special function and integral transforms, special function में आपको क्वेश्चंस न्यूमेरिकल मिलेंगे लेकिन बहुत लेंथी आपको क्वेश्चंस मिलेंगे, राइट। मेजोरिटी में चैप्टर्स ऐसे हैं जिनके क्वेश्चंस आपको लेंथी मिलेंगे। इंटीग्रल ट्रांसफॉर्म्स में इसमें uh, यहाँ पर जो आप फोर ईयर ट्रांसफॉर्म पढ़ेंगे वहाँ पर भी आपको क्वेश्चंस लेंथी ही मिलने वाले हैं। ओके, तो इसको ना तो ज़्यादा हम टफ कह सकते हैं ना ही ज़्यादा इजी कह सकते हैं। uh, ये मीडियम साइज़ का ही पेपर आप मान के चलो। सीक्वेंस एंड सीरीज़, ये स्टूडेंट को वही सेम सी चीज़ है क्योंकि इसमें थोड़ा सा थ्योरेटिकल पोर्शन आ जाता है, ठीक है, हल्का फुल्का थ्योरेटिकल पोर्शन है एक यूनिट में, तो वहाँ पर आपको लगेगा कि हाँ ये थोड़ी टफ बुक है और कुछ ऐसे कंपैरिजन टेस्ट आएंगे जो आपको बाय नेम बहुत सारे थ्योरम्स इसके अंदर आएंगे जो कि आपको बहुत अच्छे से करनी है, ठीक है। तो इसमें थ्योरम्स काफ़ी ज़्यादा हैं सीक्वेंस एंड सीरीज़ में। वैसे ये भी न्यूमेरिकल और उन थ्योरम्स पे बेस्ड न्यूमेरिकल भी इंपॉर्टेंट होते हैं, राइट। तो अगर हम बेसिकली कहें तो ये न्यूमेरिकल पेपर ही है लेकिन थ्योरम्स भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी, न्यूमेरिकल का पोर्शन ज़्यादा मिलेगा, राइट। प्रोग्रामिंग इन सी पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पोर्शन है। प्रोग्रामिंग इन सी तो आप अगर देखिएगा तो प्रैक्टिकल पेपर भी है। न्यूमेरिकल मेथड्स में बहुत सारे मेथड्स हैं जो कि क्वेश्चन को बहुत लेंथी बनाते हैं लेकिन वो ईजी होते हैं, टफ नहीं होते हैं अगर आप उनको ज़रा सा ध्यान से करते हो ना, क्योंकि मिक्सअप होने के बहुत चांसेस होते हैं। बहुत सारे मेथड्स अगर आप एक साथ करते हैं तो पजल होने की पॉसिबिलिटी होती है, बट अगर अभी से तैयारी शुरू करते हो तो न्यूमेरिकल मेथड्स आप एक ऐसा पेपर है जिसमें आप अच्छे से स्कोर कर पाओगे। यहाँ पर जो न्यूमेरिकल मेथड्स के जो क्वेश्चन होंगे ना, ये क्योंकि पर्टिकुलर मेथड्स हैं उन्हीं पर बेस्ड आपको मिलने वाले हैं, तो यहाँ से आप अपना स्कोर अच्छा कर सकते हो। Programming in C and numerical method, इसका सिलेबस डेफिनेटली आपको समझ के एग्जाम देना है। मतलब क्यों? क्योंकि देखिए न्यूमेरिकल मेथड वैसे एक यूनिट में यानी दो ही आपको चैप्टर दिए गए हैं, लेकिन वो एक यूनिट कवर ना करके दो यूनिट कवर करता है, यानी आपका half paper only two chapters cover करते हैं। इसलिए न्यूमेरिकल मेथड को आपको बहुत अच्छे से करना है, कोई भी मेथड नहीं स्किप करना है, कोई भी इसके छोटे मोटे जो आर्टिकल्स हैं वो भी स्किप नहीं करेंगे आप, इसमें से शॉर्ट क्वेश्चन भी डेफिनेटली आते हैं। तो numerical method programming in C का सिलेबस वैसे देखा जाए तो वन ये बहुत ज़्यादा है प्रोग्रामिंग इन सी का। और न्यूमेरिकल मेथड में अभी मैंने बताया इसमें थर्टीन चैप्टर है, इसमें टू चैप्टर है, लेकिन प्रोग्राम जो न्यूमेरिकल मेथड है ये आपका हाफ पेपर कवर करेगा। मैं एग्जाम की बात कर रही हूँ, राइट। ये आपका है फोर्थ सेमेस्टर सिलेबस। सिक्स सेमेस्टर की अगर हम बात करते हैं, रियल एंड कॉम्प्लेक्स एनालिसिस। देखो भाई, सिक्स सेमेस्टर का जो सिलेबस है, आप फिफ्थ तो पढ़ ही चुके हो, वहाँ पर आपको न्यूमेरिकल एनालिसिस मिला था जो आपको लगता था कि बहुत ईजी है और यहाँ से हम स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद ग्रुप सेंटरिंग पूरा का पूरा थ्योरेटिकल है, right. And real analysis, real analysis को कुछ एक स्टूडेंट इजी मानते हैं, कुछ एक स्टूडेंट टफ मानते हैं। अगर देखा जाए तो सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रियल एनालिसिस, यानी कि फिफ्थ और सिक्स सेमेस्टर का सिलेबस जो बच्चे एमएससी करेंगे ना, उनके लिए ये सिलेबस करना, कंप्लीट करना बिल्कुल कंपलसरी है। ओके, एमएससी एंट्रेंस का एग्जाम भी अगर आप देंगे तो आप देखिएगा तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं रियल एंड कॉम्प्लेक्स एनालिसिस और रियल एनालिसिस, अगर दोनों में आप कंपैरिजन कीजिएगा तो रियल एंड कॉम्प्लेक्स एनालिसिस जरा सा टफ पड़ेगा रियल एनालिसिस से, ठीक है। इक्वल भी हो सकता है कुछ बच्चों के, क्योंकि हम एक टाइप के बच्चों की बात नहीं कर रहे हैं, हम जनरल बात कर रहे हैं ना। लीनियर अलजेब्रा उन स्टूडेंट्स को इजी लगेगा जिनको ग्रुप्स एंड रिंग्स इजी लगा था। आप ग्रुप्स एंड रिंग पेपर पढ़ चुके हो, काफ़ी थ्योरेटिकल पेपर था, ऐसे ही आपको यहाँ पे मिलने वाला है लीनियर अलजेब्रा। ये अगर हम कहें तो कंपैरिजन अगर हम करते हैं ना ग्रुप्स एंड रिंग्स से, तो ये टफ रहेगा comparison to groups and rings. Linear algebra theoretical paper है, पूरा का पूरा थ्योरेटिकल पेपर रहेगा। डायनामिक्स बताने की ज़रूरत नहीं है, स्टैटिक्स आपने पढ़ा है तो स्टैटिक्स तो थर्ड सेमेस्टर में आप पढ़ चुके हो, अगर आपको स्टैटिक्स टफ लगा है तो डायनामिक भी आपको टफ ही लगेगा। और जिन बच्चों को स्टैटिक्स ईजी लगा है, जिन जिनको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं उनको पेपर ऑब्वियसली ईजी लगेगा। ऐसी बात नहीं कि स्टैटिक्स किसी को ईजी लगता ही नहीं है, डेफिनेटली लगता है, तो उसको डायनामिक भी इजी लगेगा। अदरवाइज तीनों बुक्स में से सबसे ज़्यादा टफ डायनामिक है। तो मैं आपको यही कहूँगी कि डायनामिक पर अगर आप तीनों में एक जैसा स्कोर करना चाहते हैं ना, फुल स्कोर करना चाहते हैं, एक जैसा स्कोर करना चाहते हैं, तो आपको डायनामिक को पूरा सेमेस्टर पढ़ना पड़ेगा, बार बार रिवाइज करना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो यहाँ पर एक स्टूडेंट का कमेंट आता है कि मैम क्या आपके कोर्सेज हम अगर पढ़ते हैं तो क्या आप 90% स्कोर कर सकते हैं? मैं कहती हूँ आप 99% स्कोर कर सकते हो, बस आप पढ़ने वाले बनो वहाँ पर, क्योंकि हर एक क्वेश्चन जीवन साइंस पब्लिकेशन की बुक से आप देखिएगा तो हर एक बुक में अप्रॉक्सीमेट हंड्रेड क्लासेस हैं, हंड्रेड से भी ज़्यादा आपको मिल जाएंगी, जैसे कि लीनियर अलजेब्रा हो गया, ठीक है। रियल एंड कॉम्प्लेक्स में भी I think hundred above classes है। तो आप पढ़ने वाले बनिए, आप शुरू से ही अगर पढ़ते हैं तो डेफिनेटली आप जिसको स्कोर कर सकते हो। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की जो रिज़ल्ट है वो मेरे साथ शेयर करते हैं, लेकिन कम्युनिटी पोस्ट पर मैं नहीं कर पाती हूँ और आगे से हम आपको दिखाएंगे, हम करेंगे आगे से कम्युनिटी पोस्ट। और एक शायद मैंने किया भी था, kurukshetra university का स्टूडेंट है, शुभम नाम है, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से पेपर उसने किया था, क्योंकि वो शुरू से ही पढ़ना स्टार्ट कर देता है हर सेमेस्टर में। तो आप भी ये कोशिश कर सकते हो, डेफिनेटली फुल स्कोर कर सकते हो। आप अगर देखोगे कि इन पेपर्स में फुल स्कोर, जी हाँ ऑब्वियसली आपको ये पेपर टफ लगते हैं, लेकिन आप इनको कर सकते हैं। ऑल राइट, टफ उन्हीं स्टूडेंट को लगेंगे जो दो महीने ऐसे ही वेस्ट कर देता है और फिर लगेगा कि नेक्स्ट मंथ में एग्जाम है और अभी हमें पढ़ना पड़ेगा, उनको ये पेपर टफ लगेंगे। लेकिन जो शुरू से ही पढ़ना स्टार्ट कर देता है उनको पेपर टफ नहीं लगेंगे। बाकी बच्चे जब पढ़ना शुरू करते हैं तो काफ़ी स्टूडेंट ऐसे हैं जब तक सिलेबस कंप्लीट कर चुके होते हैं, ठीक है। तो आप भी ये सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। आप वेबसाइट पर विजिट कीजिए W W W new era maths dot com. All right, यहाँ पर आपको सभी कोर्सेज, कंबाइंड कोर्सेज आपको मिलेंगे। और जो स्टूडेंट पहले से वीडियोस देखते आ रहे हैं, क्लासेस लेते आ रहे हैं, उनको पता है, लेकिन जो न्यू स्टूडेंट है आप भी यहाँ पर ये पूरा सिलेबस कर सकते हो New Era Maths एप्लीकेशन पर, ठीक है। अगर कोई भी आपकी क्यूरी है सो eight zero five three six double three four double three या फिर WhatsApp कर सकते हो nine four one six nine four one nine eight two इन नंबर्स पर। इन सभी बुक्स की आंसर सोल्यूशन यानी कि जो आपकी एक्सरसाइज गिवन होती है उनका जो सोल्यूशन होगा उनके लिए आप Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, B A B S C maths by Anju Sangwan. आप ये ग्रुप सर्च कीजिए, आपको वहाँ से मिल जाएगा। अदरवाइज लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से भी आप नहीं ज्वाइन कर पाते हैं तो आप पर्सनली पूछ सकते हो, आप बाय कमेंट पूछ सकते हो, ठीक है। सभी बुक्स की और इनके सोल्यूशंस की पीडीएफ्स वहाँ पर आपको अवेलेबल कराई जाती हैं। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। सेकेंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट अभी वेट कर रहे हैं, तो क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर का एग्जाम भी नहीं हुआ है, जनवरी लास्ट में एग्जाम है, तो तब तक आपको सेकेंड सेम का सिलेबस जो है वो यानी कि कोर्स जो है वो रेडी मिलेगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye, take care.